हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करता हूं आपका अपने चैनल techrajput पे। और दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि how to pay Axis Bank personal loan E M I online. Actually दोस्तों आ, हुआ क्या कि मैंने एक पर्सनल लोन लिया था एक्सिस बैंक से। तो जब मैंने पर्सनल लोन लिया था तो उन्होंने मुझसे बोला कि आप चेक चेक दे दो हमें, चार पांच चेक दे दो और फिर हम क्या करेंगे कि आपके अकाउंट से ऑटो डेबिट कर लिया करेंगे। तो मैंने उन्हें चेक दे दिया, उन्होंने चेक ले लिया मेरे से, ब्लैंक चेक ही लिया था उन्होंने, सिग्नेचर वगैरह मेरा उस पर करवा लिया आ, करवा लिया उन्होंने सिग्नेचर, और मैंने उनको दे दिया। तो उसके बाद काफ़ी दिन हो गए, लगभग पंद्रह दिन हो गए, वो मेरा लोन हो नहीं रहा था, वो क्लियर हो नहीं रहा था, इशू हो नहीं रहा था। तो मैंने सोचा यार क्या ये तो गलत है, मैंने चेक भी दे दिया और लोन भी पास नहीं हुआ, तो मुझे थोड़ा सा डाउट सा हो रहा था। और जो उनका जो लोन का ट्रैकिंग नंबर उन्होंने दिया था वो उनके कस्टमर केयर के पास उसका कोई स्टेटस भी नहीं था। तो मैंने क्या किया कि वो सारे जो लोन के मैंने चेक सॉरी जो चेक प्रोवाइड करे थे उनको अपने सेविंग अकाउंट के, वो मैंने कैंसिल कर दिए। ठीक है, अब क्या हुआ, कुछ दिनों बाद मेरा लोन पास हो गया और फिर ऐसे करते करते मुझे फर्स्ट ई एम आई का डेट भी आ गया। अब फर्स्ट ई एम आई date पे क्या हुआ कि वो जब मेरा चेक लेके पहुंचे बैंक में तो वो तो मैंने कैंसिल कर दिया था, तो वो पेमेंट मेरी हो नहीं पाई उसकी। तो ऐसे क्या हुआ कि मेरा ऑटो डेबिट फीचर जो है वो काम नहीं कर पाया और पेमेंट उसका हो नहीं पाया। तो एक्चुअली मुझे करना था उसको ऑनलाइन। एक्चुअली मैं वो उतने दिन से पहले से मैं ऑनलाइन तरीका ढूंढ रहा था कि how to pay Axis Bank loan E M I online, लेकिन मुझे यूट्यूब पर भी कहीं कोई तरीका नहीं मिला। ठीक है, आप यूट्यूब पर ढूंढेंगे तो कोई वीडियो नहीं मिलेगा आपको इसका। और मैंने गूगल भी काफ़ी किया तो उस समय मुझे कोई तरीका नहीं मिला। तो फाइनली मैं बैंक गया और बैंक से मैंने पता किया सारा कुछ कि कैसे पे करना है ऑनलाइन, तो मुझे पता चल गया। तो मैं सोचा कि मैंने आपको आपको भी ये चीज़ बता दूं मैं, ठीक है, ताकि आपको ये पता चल जाए। तो देखिए दोस्तों, इसके दो तरीके हैं, मैं आपको वो तरीका बताऊंगा जो मैंने मैं यूज करता हूँ। तो आ, सबसे पहले मैं आपको ले चलता हूँ, मैंने इस पर ऊपर ब्लॉग बनाया, आज ही बनाया है, वो ले चलता हूँ। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों लिखा हुआ है how to pay Axis Bank personal loan E M I online. तो दोस्तों देखिए क्या करना है, जब मैं बैंक गया तो उन्होंने मुझे एक ये स्लिप दिया। स्लिप पे उसका प्रॉपर पेई का नाम लिखा हुआ है, अकाउंट नंबर, आपको एक्सिस बैंक का लोन अकाउंट नंबर होगा आपके पास, ठीक है। I F S C code यहाँ पे लिखा हुआ है। ये I F S C code इनके जो मुंबई ब्रांच का है वो हेड ब्रांच है। तो उन्होंने मुझे बताया कि जो लोन वगैरह है वो का जो जो डॉक्यूमेंट वगैरह होते हैं, जो चेक वगैरह होते हैं, वो सारा उनके मेन ब्रांच में चला जाता है। तो ये है उनका I F S C code. ये आप इसको सर्च करोगे गूगल पे U T I B four time zero two four five, ये देखो U T I B four time zero two four five I F S C. तो ये आपको मुंबई का है, उनका एक्सिस बैंक वालों का ये है, ठीक है।
ये देखिए एक्सिस बैंक महाराष्ट्र मुंबई का ये है, इनका ग्रुप है, ठीक है। तो रिमार्क में आपको अपना name of the loan name of the loan holder और बैंक नेम में ये लिखना है आपको। तो एक्चुअली ये क्या प्रोसेस क्या है कि आपको अपने इंटरनेट बैंकिंग पे जाना है और एज अ पेई ऐड करना है अपने एक्सिस बैंक के लोन अकाउंट को, ठीक है। तो मैं इसको थोड़ा दिखाता हूँ आपको। ये देखिए मेरा ये आई ओ बी का अकाउंट है, तो मैंने उस पर ऐड किया हुआ है अपने इस लोन अकाउंट को एज अ पेई ऐड किया हुआ है। तो नेम ऑफ बेनिफिशरी क्या होगा, एक्सिस बैंक। मैंने एक्सिस बैंक ही लिखा हुआ है, वैसे तो यहाँ पे उन्होंने एक्सिस बैंक लिमिटेड दिया हुआ था, लेकिन मैंने यहाँ देखो एक्सिस बैंक लिमिटेड दिया हुआ था, लेकिन मैंने एक्सिस बैंक भी लिखा था तो वो भी चल गया था, ठीक है, एक्सिस बैंक। और बेनिफिशरी अकाउंट टाइप में देखिए यहाँ पे इन्होंने लिखा है कि आपको देना है loan account, loan account but क्या होता है कि इंटरनेट बैंकिंग पे ज़्यादातर आप केसेस में आपको लोन अकाउंट का ऑप्शन ही नहीं आता वहाँ पे बेनिफिशरी अकाउंट टाइप में। तो मेरे में कैश क्रेडिट आता है तो मैं उसी को सिलेक्ट करता हूँ और चल जाता है वो, ठीक है। तो आप भी देख लीजिएगा, अगर लोन अकाउंट आ रहा होगा तो लोन अकाउंट ले लेना, वरना कैश क्रेडिट भी आप कर सकते हो सेलेक्ट। तो मैंने कैश क्रेडिट किया हुआ था। अकाउंट नंबर यहाँ पे एक आता है ऑप्शन पहले, उसके बाद रिपीट अकाउंट नंबर का ऑप्शन आता है। तो अकाउंट नंबर में कुछ इनका एक अकाउंट नंबर भी जो है वो अल्फ़ाबेटिक शुरू होता है। बाकी जो आप पर्सनल लोन के अकाउंट देखोगे उनके न्यूमेरिक डिजिट से शुरू होते हैं, लेकिन इनका थोड़ा अल्फ़ाबेटिक शुरू होता है। तो इसमें भी मुझे थोड़ा कन्फ्यूजन था, ठीक है। तो यहाँ पे आपको अकाउंट नंबर डालना है और I F S C code, I F S C code भी मुझे पहले पता नहीं था कि कैसे ऐड करना है उनको, ठीक है। कस्टमर केयर से मैं करवा रहा था तो कस्टमर केयर मुझे बोला था यू पी आई से करवाओ आप, ठीक है। आप देखोगे यहाँ पे गूगल करके तो इनका इन्होंने अपना एक एक्सिस बैंक की वेबसाइट पे तो इन्होंने कुछ बोल रखा है कि ऐसे करके आप भीम पे और एक्सिस यानी यू पी आई पे से आप ऐसे कर सकते हो कि loan account number at the rate Axis bank डाल के और पेमेंट कर सकते हो, लेकिन होता नहीं है ये पेमेंट, ये ज़बरदस्ती का लिख रखा है इन्होंने, मैं इसमें काफ़ी परेशान हो गया, ठीक है। तो ये तरीका आपको फॉलो करना है और ये आपको यहाँ पे एंटर कर देना है, ठीक है। I F S C enter कर दोगे, कंटिन्यू कर दोगे तो ये आपके बैंक के हिसाब से तीन चार घंटे लगते हैं इसको एक्टिवेट होने में और वो आपका एक्टिवेट हो जाएगा। उसके बाद आपको जितना पेमेंट करना है आप पेमेंट कर सकते हो, ठीक है दोस्तों। और एक दूसरा मेथड है वो भी मैंने यहाँ पे बता रखा है, उसमें क्या करना है आपको कि एक्सिस बैंक, वैसे ये मेथड मैं फॉलो नहीं करता लेकिन फिर भी ये भी अच्छा मेथड है, ठीक है। इसमें आपको I F S C डालने की भी ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे आपको जाना है, ठीक है, और यहाँ पे क्लिक here करना है। ये मैंने सारा कुछ बता रखा है इसमें अपने ब्लॉग में, आप वहाँ पे चले जाना, मैं आपको लिंक शेयर कर दूंगा। यहाँ पे सिर्फ आपको लोन का अकाउंट नंबर डालना, डेट ऑफ बर्थ डालना, मोबाइल नंबर डालना, वैलिडेट डालना है, फिर अपने आप आपको ओवर ड्यू अमाउंट वहाँ पे शो हो जाएगा, फिर आपको पेमेंट कर देना है किसी भी बैंक के ऑनलाइन बैंकिंग से, ठीक है। ये मैंने अपने उसके ब्लॉग के उसमें यू आर एल में दे रखा है। तो सबसे पहले दोस्तों जो एक चीज़ मैं बताना ये चाहूँगा आपको कि ये जो एक्सिस बैंक है इसका ई एम आई आप डायरेक्टली पेमेंट नहीं कर सकते। कहने का मतलब अगर आपका भी सपोज आपको पेमेंट करना है ना तो आप डायरेक्टली पेमेंट नहीं कर सकते, पहले वो ओवर ड्यू होगा उसके बाद आप उसका पेमेंट कर पाओगे।
कहने का मतलब पहले मान लो ऑटो डेबिट का फीचर है आपका, या कोई आपने जैसा भी करा रखा है आपने, वो ओवर ड्यू होगा, ओवर ड्यू होगा तो उसके कुछ चार्जेस पड़ेंगे, तब जाके आप ऑनलाइन कर सकते हो। वैसे बाई डिफ़ॉल्ट आपका जो मोड ऑफ पेमेंट है जैसे भी आप करते हो वैसे ही करना है आपको। ये इनका थोड़ा समस्या है, वरना बाकी में क्या होता है कि आप अपने हिसाब से पेमेंट कर दो, ठीक है। जैसे मनी व्यू लोन वगैरह होते हैं उनमें क्या होता है कि आप अपने अपने हिसाब से जैसे मन वैसे पेमेंट कर दो। ऐसा जरूरी नहीं है कि ओवर ड्यू होगा उसके बाद ही आप ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हो। एक्सिस बैंक में ऐसा है कि पहले ओवर ड्यू होगा उसके बाद आप ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हो। ये खराबी है थोड़ी सी, ये बेकार चीज़ है, ठीक है दोस्तों। तो ये मैंने आपको तरीका बता दिया कि आपको एज ए पेई ऐड करना है उसको और पैसे सेंड कर देने हैं उनको, फिर आपको मोबाइल ऐप में कुछ दिन में दो तीन चार दिन लगते हैं उनको रिफ्लेक्ट होने में, रिफ्लेक्ट हो जाएंगे। जैसे देखिए मैं आपको दोस्तों आपको बता रहा था कि ये दूसरे वाला जो मेथड है, दूसरे वाले मेथड में अगर आप ऐसे अपना लोन अकाउंट नंबर और डेट ऑफ बर्थ वगैरह मोबाइल नंबर डाल दोगे तो over due amount to be paid अपने आप ही यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा आपका। उसके बाद अपना पैसा डालो, कितना पैसे भरना है, ओके करो, और ऐसे बाद में फिर पेमेंट का स्क्रीन आ जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो आप यहाँ से मैं अपना ये ये मेरा वेबसाइट है techrajput डॉट कॉम, इसका मैं आपको लिंक वहाँ पे शेयर कर दूंगा वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप उठा लेना और आप इजीली पेमेंट कर सकते हो, ठीक है दोस्तों। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगर आपको कोई डाउट है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं और कोई सजेशन वगैरह वो भी कमेंट कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। Thank you very much, have a nice day.